दुर्गजीले के वैशाली नगर के नौनिर्वाचित भाजपा विधायक रिकेश शेन ने एलान किया है कि उनके शेत्र में बेतर तीब कहीं भी मांस की दुकानी नहीं चलेंगी उन्होंने सभी दुकानदारों को एक स्थान पर गुम्टियो लॉट करने की बाद कही उन्होंने खुले में अवैध रूप से चल रही सभी दुकानों को तोड़ने के भी निर्देश दिये हैं विदाएक की निर्देश पर भिलाई नगर निगम का बुल्डोजर गुरवार शाम 18 नबर रोड सिप सुभास जोग पर पहुँचा और यहां संचाली 23 मांस मटन की दुकानों को तोड़ कर धराशाई कर दिया बिलाई नगर निगम ने खुले में अवैध रूप से मांस मटन मचली बेचने वालों के खिलाब गुरुवार को करवाई किया जितने भी लोगों ने सड़क किनारे अवैध रूप से आइस्थाई मांस की दुखाने संचालित की है उन सभी को हटाने का काम किया जा रहा है इसी कड़ी में निगम का तोडू जस्ता जुनवानी कोहका माल चौक से करवाई करते हुए कैम्प एक सुभास चौक पर पहुँचा गुरुवार रात को यहां भारी विरोत के बीच सभी दुखानों को तोड़ा गया मासमटन और सडक किनारे अन्य वैपार करने वाले सुभास चौक के वैपारियों के साथ निगम सभागार में अपर आयुक्त अशोक द्वेदी, सेस्पी आशिश कुमार बंचोर, छावनी थाना, ठियाई, सोनम गौाला की मौजूदकी में बैठक की गई इसमें वैपारियों ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि वे कैम्ट एक के सुभास चौक पर लंबे समय से वैपार कर रहे हैं, उन्होंने अपने वैपार के लिए कोई स्थान दी जाए इस पर अपर आईपते ने कहा कि खुले में मांस मटन का विक्रै प्रतिबंधित क्या जा रहा है, इसे तत्काल बंद करिए अनिस्थान के लिए जोन दो, जोन तीन और योजन विभाग की सैक्त टीम मौका मुआमना कर इस्तिती साप करेंगे विएर रपोर्ट कटपट नियोस